सो गाइस अगर आप सभी लोग भी पीसी गेमिंग करते हो ना तो आप सभी लोग को एक बात के बारे में जरूर पता होगा, जो कि ये है गाइस कि अगर आपके पीसी में रैम कम हो या फिर आप आपकी जो रैम है वो इतनी ज़्यादा कम है कि आपकी जो गेम्स है उसको चला नहीं पाते, तो आपको एक बात के बारे में जरूर पता होगा कि जो विंडोज़ है वो आपको एक ऑप्शन देती है जो कि होती है virtual memory. अब भाई virtual memory के बारे में जिसको पता है तो बहुत ही सही है, पर जिसको नहीं पता मैं शॉर्टली बता दूं कि virtual memory का मीनिंग क्या होता है। अब भाई virtual memory का मतलब ये होता है कि आप सभी लोग अपनी हार्ड डिस्क से कुछ मेमोरी उठाकर ले लेते हो, एज अ रैम यूज़ कर लेते हो। मतलब यार हार्ड डिस्क से कुछ मेमोरी का यूज़ करना as a RAM virtual memory कहलाता है। अगर आप सभी लोगों के पास रैम कम है तो आप सभी लोग हार्ड डिस्क की मेमोरी को एज अ रैम की मेमोरी यूज़ कर सकते हो एज अ virtual memory, उसको गाइस virtual memory कहा जाता है। एंड आप सभी लोगों की जो विंडोज़ होती है उसमें आप सभी लोगों को virtual memory की ऑप्शन मिल जाती है। अब भाई बट सवाल ये उठता है कि अगर हम सभी लोग गेमर्स हैं तो क्या virtual memory का यूज़ कर कर क्या हमारे एफपीएस में कोई फर्क पड़ेगा, क्या गेमिंग की परफॉर्मेंस इंक्रीज होगी, क्या गेम्स अच्छी चलेंगी या फिर कुछ फर्क नहीं पड़ता इसका, या फिर ये दिखावे के लिए है। तो आज की वीडियो में हम सभी लोग इसी को टेस्ट करेंगे। मैं आप सभी लोगों को दिखाऊंगा बिफोर एंड आफ्टर कि अगर हम सभी लोग virtual memory यूज करें क्या उससे कुछ फर्क पड़ता है या फिर नहीं, पहले और बाद का सीन क्या रहता है, क्या एफपीएस बढ़ते हैं या फिर नहीं। तो आज की वीडियो में हम सभी लोग यही देखेंगे। मैंने सोचा यार बहुत ज़्यादा बंदों की ऐसी क्वेरीज होती होंगी एंड क्वेश्चंस होते होंगे एंड उनके दिमाग में आता होगा, अगर नहीं आता होगा तो आप वो समझ लेंगे। तो आज की वीडियो में हम सभी लोग इसी के बारे में बात करेंगे। सो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
सो गाइस यहाँ पर आप सभी लोग अपने सामने देख सकते हो मेरा पीसी। यहाँ पर आप सभी लोगों का एक क्वेश्चन होगा कि why I am not using screen recording, and guys the answer is simple. मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग इसलिए नहीं यूज कर रहा because I don't wanted to lose any FPS, because आप सभी लोगों को पता है कि अगर हम सभी लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग यूज करेंगे या यानी कि कोई रिकॉर्डर यूज करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा कि जो हमारे एफपीएस है वो कुछ लूज हो जाते हैं जो कि हम नहीं देख पाएंगे और हमें भाई प्रॉब्लम आएगी, एक्चुअल एक्सपीरियंस हमें कम मिलेगा। तो यहाँ पर इसलिए मैं आप सभी लोगों को बता दूं मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग यूज नहीं कर रहा। और यहाँ पर आप सभी लोग फिलहाल देख सकते हो यहाँ पर मैं जो प्ले कर रहा हूँ अभी GTA 5 प्ले कर रहा हूँ एंड यहाँ पर आप सभी लोग कॉर्नर में एफपीएस देख पा रहे होगे। एंड यहाँ पर गाइज ये सब कुछ बिफोर अप्लाइंग virtual ram है, यानी कि virtual ram को अप्लाई करने से पहले जो भाई मुझे एफपीएस मिल रहे हैं वो आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे पा रहे हो। एंड यहाँ पर जो भाई मुझे एफपीएस मिल रहे हैं वो फिफ्टी टू फिफ्टी फाइव है, जो कि मैं एवरेज एफपीएस बता रहा हूँ। इंक्रीज होते होते भाई 70 के पास भी चले जाते हैं, I know, but जो भाई हम गेम प्ले करते हैं जो भाई एवरेजली रहते हैं एफपीएस गाड़ी चलाते वक्त, जब भाई क्राउडेड सिटीज़ की तरफ जाते हैं यानी कि यहाँ पर ज़्यादा बंदे होते हैं वहाँ पर जाते हैं तो वहाँ पर जो भाई एफपीएस मिल रहे हैं वो भाई 52 55 एफपीएस का एवरेज है। यहाँ पर जो हम लॉस की बात करें तो यहाँ पर 45 तक भी लॉस चले जाते हैं, बट यहाँ पर जो एवरेज है वो भाई 50 टू 55 रह रहा है। यहाँ पर आप सभी लोगों को मैंने बता दिया जो हाईएस्ट जा रहे हैं वो भाई 72 75 भी जा रहे हैं। एंड यहाँ पर ये सब कुछ गाइस बिफोर virtual ram है।
एंड यहाँ पर हम सब लोग अब बात कर लेते हैं कि virtual ram अप्लाई करते हैं और फिर देखते हैं कि क्या हमें कुछ एफपीएस का इंक्रीज मिलता है, क्या हमारे एवरेज एफपीएस इंक्रीज होते हैं। यहाँ पर हम बात करेंगे गाइस एवरेज एफपीएस के बारे में कि हमारे जो एवरेज एफपीएस हमें मिल रहे हैं क्या वो इंक्रीज होते हैं या फिर नहीं। तो जल्दी से गाइस हम सभी लोग अप्लाई कर लेते हैं virtual ram. तो जैसे कि आप सभी लोग देख सकते हो मैंने अप्लाई कर दिया है virtual ram, मैं अप्लाई कर रहा हूं। एंड यहाँ पर सभी सेटिंग्स करने के बाद मैंने अपनी virtual ram की पूरी सेटिंग्स कर दी है एंड यहाँ पर virtual ram को अप्लाई कर दिया है। एंड अब हम GTA 5 को प्ले करते हैं। एंड यहाँ पर गाइस आप सभी लोग को देखने के लिए मिल रहा होगा कि जब मैं भाई GTA 5 को प्ले कर रहा हूँ आफ्टर अप्लाइंग virtual ram, तो यहाँ पर जो हमें एवरेज एफपीएस मिल रहे हैं वो है गाइस 55 टू 60 एफपीएस, यानी कि गाइस 5 एफपीएस का हमें ज़्यादा इंक्रीज देखने के लिए मिला आफ्टर अप्लाइंग virtual ram. तो यहाँ पर आप सभी लोग को मैं बता दूं ये सीन जो भाई आप सभी लोग देख पा रहे हो ये भाई virtual ram के बाद वाला सीन है, यानी कि भाई virtual ram को अप्लाई करने के बाद मुझे एफपीएस ज़्यादा मिलने लग गए हैं। और यहाँ पर गाइस एक ध्यान रखने की बात ये है कि जो मैं अपना पीसी यूज़ कर रहा हूँ उसमें ऑलरेडी आठ जी बी रैम है। एंड यहाँ पर मैं आप सभी लोगों को आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं कि जो GTA 5 है वो आठ से ज़्यादा रैम मांगती भी नहीं है, क्योंकि गाइस जो GTA 5 है उसके लिए भाई आठ जी बी रैम बहुत है चलाने के लिए। एंड तभी भाई जो मेरे virtual memory का यूज़ करने के बाद मुझे एफपीएस का इंक्रीज मिला है वो सिर्फ और सिर्फ 5 है। बट यहाँ पर जो आपके केस में होगा वो अलग हो सकता है। अगर आपके पास भाई सिर्फ और सिर्फ चार जी बी रैम है और अगर आप सभी लोग के पास सिर्फ और सिर्फ चार जी बी रैम होगी तो गाइस क्या होगा कि आप सभी लोग अगर virtual memory, memory का यूज़ करोगे तो यहाँ पर क्या होगा कि आपको जो एफपीएस का इंक्रीज मिलेगा वो मेरे से ज़्यादा होगा, because मेरे पास आठ जी बी रैम है। तो अगर आपके पास भाई चार जी बी रैम है और आप तब भाई virtual memory का यूज़ कर रहे हो तो आपको शायद एफपीएस का ज़्यादा मिलना चाहिए, बिकॉज यहाँ पर virtual memory का मीनिंग यही होता है कि आपको भाई रैम ही मिल रही है एक तरह की, तो इसलिए भाई आप सभी लोगों को ज़्यादा मिलेगी एज़ कंपेयर टू मेरे एफपीएस। तो ये भाई आप सभी लोग अपने पीसी में ट्राई कर सकते हो और मुझे कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हो कि कैसे इंक्रीज आपका हुआ है। एंड यहाँ पर अगर बाकी कंक्लूजन की बात करें कि क्या आपको अपने पीसी में virtual memory यूज़ करनी चाहिए, तो यहाँ पर गाइस मैं आप सभी लोग को बता दूं कि ऑफकोर्स आप सभी लोग को यूज़ करनी चाहिए, बिकॉज यहाँ पर फ्री की मिल रही है, कुछ भी आपको करने की जरूरत नहीं है, विंडोज़ में ये ऑप्शन है। तो आप सभी लोग भाई जरूर virtual memory का यूज़ करो एंड यूज़ कर कर भाई आप सभी लोग भी थोड़े बहुत जो एफपीएस या फिर इंक्रीज होता है आपके भाई परफॉर्मेंस का वो आप सभी लोग कर सकते हो। एंड यहाँ पर मैं आपको बताऊँ कि क्या क्या यहाँ पर आपको बेनिफिट मिलते हैं, तो यहाँ पर गाइज अगर एफपीएस ज़्यादा इंक्रीज ना हो बट यहाँ पर जो भाई ज़्यादा फालतू की stuttering होती है या फिर भाई ड्रॉप्स होते हैं फ्रेम के, बहुत ही ज़्यादा ड्रॉप्स है, वो भाई सभी ठीक हो जाते हैं अगर आप सभी लोग इसको यूज़ करोगे। एंड यहाँ पर मेरे केस में भी यही हुआ है, मेरे भाई जो अननेसेसरी फ्रेम ड्रॉप थे, जो भाई फालतू में मेरे एफपीएस डिक्रीज हो जाते थे या फिर stuttering थी थोड़ी बहुत, वो ठीक कर दिया virtual memory में। तो यहाँ पर भाई virtual memory यूज़ आप सभी लोग जरूर करना अगर आप सभी लोग थोड़ा बहुत भी भाई अपने पीसी या फिर अपनी गेम की परफॉर्मेंस को इंक्रीज करना चाहते हो।
वेल, तो गाइस आई होप आप सभी लोगों को जो चीज़ देखी होगी उससे आप सभी लोगों को समझ आ गया होगा कि क्या virtual memory आप सभी लोगों की जो रैम है एज अ रैम यूज होती है या फिर नहीं, क्या ये फर्क डालती है या फिर नहीं। अगर आप सभी लोगों को आज की वीडियो देखकर ये सब कुछ पता लग गया है सो यार क्या कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि भाई ऐसी वीडियोस आप सभी लोग को आगे इस चैनल पर मिलती रहेंगी। गेमिंग के रिलेटेड, पीसी रिलेटेड वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहती हैं। और बाय the way आप सभी लोग नोटिफिकेशन बेल को चेक कर सकते हो कि ऑल पे सिलेक्टेड है या फिर नहीं, ताकि मैं जब भी न्यू वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन आ जाए और आप सभी लोग जल्दी से मेरी वीडियो देख पाओ। मैं मिलूंगा गाइस आपसे अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए गाइस जय हिंद एंड वंदे मातरम।